Friends, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए मटका चिकन की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनती है, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। तो आज मैं अपने मायके में हूँ और आज मैं यहाँ पर अपने भाई के साथ मिलकर इस रेसिपी को बना रही हूँ। तो मैंने इसकी रिकॉर्डिंग भी कर ली और मैंने सोचा कि आप लोग के साथ शेयर करूँ। तो चलिए, सबसे पहले तो हमने लिया है एक बड़ा सा मटका। तो मेरी मटका थोड़ी सी बड़ी है और चौड़ी भी है इसका मुँह, और इसमें हमने डाला है 200 सौ एम एल सरसों का तेल। और अब हम इसे फ्लेम पर रखेंगे और इसे गर्म होने देंगे। आप इसे लो टू मीडियम पे ही रखिएगा। और अब इसमें हम डालेंगे अपने सारे ड्राई खड़े मसाले, जैसे तेज़पत्ता, लाल मिर्च, एक स्टार, दालचीनी की स्टिक, कुछ लौंग, कुछ हरी इलायची, एक बड़ी चम्मच जीरा और काली मिर्च। और इन सबको हम पहले जल जाने देंगे और इसे जलने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। तो ये हमारी डेढ़ के जी chicken की रेसिपी है। तो इसके लिए हमने 600 ग्राम प्याज लिया है। प्याज आप बारीक काट कर और इसमें डालते जाइए। सारी प्याज को डालने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। तो प्याज को आपको चला चला कर इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा गोल्डन होने तक भून लेना है। तो इस तरह से आप प्याज को बीच बीच में चलाते रहिए। और फ्रेंड्स, इसके लिए हमने अपने chicken को पहले से ही मैरिनेट करके रख लिया था। सॉरी, इसकी वीडियो मैं नहीं डाल पाई क्योंकि जब हमने मैरिनेट कर लिया तो फिर हमने इसको बनाना चाहा। तो इसके लिए हमने 200 ग्राम इसमें दही डाला है, एक चम्मच कसूरी मेथी, दो बड़ी चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, कुछ खड़े लहसुन या फिर आप पूरी लहसुन खड़ी डालिए और सारे ड्राई मसाले सिर्फ गरम मसाला छोड़कर और स्वाद अनुसार नमक, और सबको हमने मिलाकर 40 से 45 मिनट तक मैरिनेट होने के लिए रख दिया था chicken को। और अब देखिए प्याज हमारी लगातार भुन रही है। इसमें हमने कुछ खड़े ये हरे प्याज को भी डाला है, थोड़े से उसे बारीक काट के डालिए, उससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। और फ्रेंड्स, इसे हम थोड़ा सा बटरी स्टाइल में बना रहे हैं तो इसमें दो बड़े चम्मच हमने बटर भी डाला है। बहुत ही इसका टेस्ट अच्छा लगता है इसमें फ्लेवर। तो बस इसे लगातार आप चलाते रहिए जब तक कि हमारे बटर मेल्ट नहीं हो जाते हैं और थोड़े से प्याज हमारे हल्का गोल्डन नहीं हो जाते हैं। जब हमारे प्याज भुन जाएंगे तो चलिए अब हम इसमें अपने मैरिनेट की हुई chicken को भी डाल देते हैं। और सारे डालने के बाद आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। और मिक्स करने के बाद अगर फ्रेंड्स आप इसे resturant style बनाना चाहते हैं तो एक बड़ी चम्मच इसमें देगी मिर्च डालिए या कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में भी। और इसे हम डालने के बाद कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लगातार इसे अच्छी तरह से आप तीन से चार मिनट तक चलाते रहिए और फिर हम इसे ढक देंगे। ढक कर बीस से पच्चीस मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे हम पकने देंगे। तो चलिए इसे हम ढक देते हैं। तो लीजिए, अब पच्चीस मिनट के बाद हमने ढक्कन को हटाया है। हमारी chicken कितनी अच्छी इसमें बन चुकी है और इसमें देखिए पूरे प्याज ने और इन सब सारे चीज़ों ने पानी छोड़ दिया है। तो हमें इसमें पानी मिलाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बस सबसे एंड में इसमें हम गरम मसाले को मिलाएंगे। तो डेढ़ बड़ी चम्मच आप इसमें गरम मसाला पाउडर मिलाइए और उसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
तो चलिए गरम मसाला डाल देते हैं, अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। और गरम मसाला डालने के बाद फिर से इसे मिलाने के बाद हम कम से कम छः सात मिनट तक इसे ढककर फिर से लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, ताकि इसमें गरम मसाले का अच्छी तरह से फ्लेवर आ जाए। और फ्रेंड्स, इसके बाद हमारी chicken बन के रेडी हो जाएगी। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए, थोड़े से धनिए के पत्ती को डालिए और इसे चावल के साथ या रोटी पराठे किसी भी चीज़ के साथ खाइए, इंजॉय कीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो और भी मज़ेदार।